आप लीज अपना प्रेजेंटेशन जो एक्शन रिसर्च पर आपका मैं थोड़ा सा वो देदू इंट्रोडक्शन आज मॉनिका गुपता मैम हमारे बीच में है जो डायेट कानपुर देहाद से हैं वो प्रवक्ता शिक्षा शास्त्र हैं और उन्होंने डियले प्रशिक्ष द्वारा पार्थ योजना निर्मान और उपयोग के प्रती उदासींता की जो समस्या होती है उसके निवारण है तो उन्होंने एक प्रेजेंटेशन बनाया है तो अब मैं मॉनिका मैम से अनुरोद करती हूं कि वो अपना प्रेजेंटेशन प्रीज स्टार्ट करें ठंच किर्व्र वर्ट करन के लिए यहां पर अफ्षर देने के लिए cream CRIT UEP का थनेबास देना चाहती हूं वर зв пошank बहुत बहुत आभारविक करने चाहती हूं जैसे की हमको देस दस मिट का समय दिया गया है अपने शोच को प्रस्तृती करन के लिए तौ मैं समय को वर्वाद मा कर्ते वे अपना प्रस्तृती करन स्टाइप करती हुआ मैं स्लाइट सो हो रहे हैं तो मेरे श्रोट का विशय है देलेट पे सिक्षों द्वारा पाठ युद्ना निर्मान और अपियों के प्रती उदासेंता की समस्या के निवारन हेटु क्रियात्मक सोझ है अजरीट इसको फॉल स्क्रीन में कर देजिए थाक मैं फॉल स्क्रीन पर ही है अदुट एनिक storage रह tonight यहां पर नहीं हो रहा है यहां पर हो रहा है यहां तो हो रहा है मैं अचा जलियह करिये अपना प्रेजंटेशन करें अगर नेक्स पीडिया है तो मैं यहां तो नेक्स हो रहा है अच्छा एक निग्वर्ट प्रब्लम हो सकते हैं आप आप जब श्क्रीन शेयर कर रहे हो था इंटाइर इस स्क्रीन करिये तभी होगा अभी नहीं हो रहा है कर दो करी इस्टापश कर कर दीक्रीज द्येग्र बंड शेंक अभी दूबरत मीचलिए तो आप से पूछे को आका मैं आता है इंटाइर स्क्रीन को सप्रीं को सब्सक्रीएगा डूर्ट है डूर्ट ग्रण दो अब और अथा नेक्स करें एंब अजी नेक्स रेटिक एब हो रहे है टीक एब हो रहे है थीक्ट इक एब जा लुक्षिस इसमें टार्गेट बूपे देलेट परिशिख्छू थान जिला सिक्षा एवां प्रसिक्षन संस्थान कानपूर देहाथ अवधी 31 दिन चोटकर्ता को विध्याले अनुसरिवन कारेक्रम के दौरान यह देखने को मिला कि इंटेंशिप के लिए आए डिलेक्ट सिक्षू प्रभावशी सिक्षन नहीं कर पा रहे हैं वे सिक्षन कारे करने में अनेक गलतियां करते हैं और सिक्षन कारे को क्रमबध तरीके से करने पर भी पार्थ योजनाओं में अनेक गलतियां पाई गई जिसे यह ग्यात हुआ कि प्रशिक्षों में पार्थ योजना निर्मान तथा उप्योग की समझ का आभाव है अता कक्षा सिक्षन के अंतरगत संतोज जनक परिणाम सामने नहीं आ रहे हैं समस्या के आधार पर शोटकर्ता ने परियोजना बनाकर इस समस्या को का समाधान करने का प्रयास किया परियोजना के उद्देश इस प्रकार है प्रसिक्षों को कख्षा सिक्षन में पार्थ योजना की उप्योगिता यहों महत्व का ज्यान कराना प्रसिक्षों को पार्थ योजना के समस्त कख्षा सिक्षण में पाठ्योजना का प्रयोग करने में रुची उत्पन्र करना प्रसिक्षों को विभिन विश्यों की पाठ्योजना के निर्माण और उप्योग में दर्ख्षिता प्रदान करना इस तो तो डियलेट प्रसिक्षों के साथ साथ डियलेट के सिख्षक प्रसिक्षों के लिए भी उप्योगी है इस पर्योजना के दौरा डियलेट प्रसिक्षों में पार्थ योजना निर्माण और उसके उप्योग के प्रति समझ विक्सित की जा सकती है DL8 पसिक्षों में कक्षा सिक्षण में पार्थ योजना के निर्माण और उपयोग करने की प्रवरत्ति को बढ़ाया जा सकता है DL8 प्रसिक्षों को विभिन विश्यों की पार्थ यूजना के निर्मान और उनके उपयोग करने में दक्षता या कौशार प्रदान किया जा सकता है DL8 प्रोग्राम विशेस्तिया इंटरेंश्य प्रोग्राम के उडवत्ता में सुधार लाया जा सकता है कि समस्या कथन न है अपारति घोजना निर्मार और इसके उपयों के प्रति ओदासीम्ता कि समस्या का परिसीमन प्रस्तु सोथ डाइड कानपर देहाद के लिए चातर हुँस्टर के अपतिक्ष्यों तक सिमीद है समफ्च्च्य के कारणों का विषलेशन तो समफ्च्य के जो कारण, समभावित कारण सामने आयती है वह इस परकार है Delet के सैध्धांतिक पार्ठिक्रम में विभी ने सैख्शिक विष्यों की पाठ योजना निर्मार से संबंदित कोई सैध्धान्तिक विशयवस्तु सम्मिलित नहीं है। प्रसिक्षों को विभिन विश्यों की पाठ योजना निर्मार से संबंदित कोई सैध्धान्तिक वविभारिक ज्यान नहीं रिया गया है। प्रसिक्षों द्वारा किसी गाइट पुडानी फाइल अस्वा इंटरनेट के माध्यम से पार्थ योजना को बिना संज़े कौपी किया जाता है। इंटर्शिप प्रोग्राम से पहले संस्थान में प्रसिक्षों को विभिन विश्यों की पार्थ योजना निर्माण और उसके उपियों का अभ्यास नहीं कराया जाता है। इंटर्शिप के दौरान किये जाने वाले कार्यों, जिनमें पाठ्योजना निर्माण भी संभली थे, को संस्थान की समय सार्णी में कोई स्थान नहीं दिया गया है। इंटर्शिप के दौराण डेलेड प्रसिक्षों का संस्थान के प्रवक्ताओं के दौरा अवलोकन एवं मुल्यांकन की कोई विवस्ता नहीं है. इसके सम्मन्द में जो साक्ष एकत्रित किये थे वो डेलेड हित्तु निर्धारे दो वर्शे पार्थिक्रम है. इसके अलावा प्रसिक्षों से साक्षातकार, प्रवक्ताओं से साक्षातकार, संस्थान की समय सार्णी और प्रसिक्षों दौरा बनाई गई पार्थियोजना को अवलोकन. इस पर योजना के लिए दो क्रियात्मक परिकल्पनाय बनाई गई पहली कारिशाला के माध्यम से विभिन विश्यों की पार्थ योजना के निर्मार से संबंदित उचित प्रसिक्षा कारिक्रम के दौरा प्रसिक्षों में पार्थ योजना के निर्मार के प्रति रुची और समझ विक्सित की जा सकती है, दूसरा संस्थान में विभी नविश्यों की पाठ यूजना के निर्मार तथा सिक्षण अभ्यास के माध्यम से, पाठ यूजना के उपयोग का अभ्यास कराकर प्रिसिक्षों में इससे समझ विक्सित किया जा सकता है प्रथम क्रियात्मस परिकल्पना के परिक्षान हिथुर्ट करता द्वारा पाठ होजना के निर्मारिग के प्रती रुची और समध विक्षित करने से संब्दिक 15 दिवस्य प्रषिष्ड कारेक्रम कार्यशाला के रूप में तयार किया गया जिसका प्राइप इस्प्रकार है यह कि स्कीन पर दिखाई देरा होगा आप लोगों को इसमें और वर्क्षप है नॉलिज अबाउट टीचिंग स्कील से नॉलिज अबाउट टीचिंग मैथटेट्स है डिटेज़ आउलिज अबाउट कॉमन स्टेप्स अफ लेसं प्लान डैवलपिंग लेसं ब्लान और इन सबसे समंदित अक्टिविटीश हैं डिफेरेंट सब् प्रियुक्त जो संसाधन प्योगी है वो है प्रिसिक्ष्ण कार्क्राम है तो विशेफिश्ण चगे प्पीटी प्रोजेक्टर स्क्रीन याख्यान है तो साउंड माइक स्टेशनरी फोटो कॉपी प्रिंटाउट अधी है तो प्रिंटर और अप्रसिक्ष्ण अन्य उपकर होते हैं प्रिंटर शोटकर्ता ने प्थम क्रियात्मक परिकल्पना के परिक्ष्ण है तो बनाई गए योजना के अनुरूप कारी किया और इसके अभलोकन के पस्चात उसने पाया कि अधिकतर प्रसिक्ष्ण पार्ट योजना के विविन पदों को समझ कर उसके निर्मान म कि प्रसिक्षों से विविन विश्यों की पाथ योजना के निर्मार्ट तता स्युम्लेटिट टीचिंग के माध्यम से पाथ योजना के प्रियोग का अभ्यास करवाकर इसे संबंधित कौशर विक्सित करने ही है तो 16 दिवसीय इसिक्षण अभ्यास कारिक्रम पैयार किया या कराया गया, इसकी रूप्री का इस टिकार है. इसने विश्यों समंदित लेतन प्लान को बनबाकर उनका समिलेटी टीचिंगे माधियम से अलग अलग दिन में अभ्यास करा गया और साथ साथ स्टुडेंट्स को फीडबैक और उनका विल्यूशन भी किया गया. इसके लिए जो संसादन के आवसरात्ता हुए वह थी कारकि़न के लिए विशय के विश्यषग झगी और ुसके अलग इसकी Japan आव़ोकन और मुल्यांकन और साती सा स्व ऑ मुल्यांकन के लिए वीडियो-रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग से संबन दीत शोटकर्था ने 16 दिनों तक दिप्तिय क्रियात्मक परिकल्पना के परिक्षण हेदू बनाई गई योजना के अनुरूप कारे किया और अवलोकन के माध्यां से प्रसिक्षों में हुए गुडात्मक सुधार को देखा और यह पाया कि विभी नविश्यों की पार्ठियोजना के निर्मार तथा सिक्षण अभ्यास के द्वारा प्रसिक्षों में इससे संबंदित कौशन विक्सित हो रहा है परियोजना का मुल्यांकन, शुटकर्दाने लगवग 31 दिनों तक इस परियोजना के अंतरगत प्रसिक्षों द्वारा किये गये कारे के अवलोकन के साथ-साथ, प्रसिक्षों एब अन्ने साथी प्रवक्ताओं से सीड़ए के माध्यम से आंकड़े इकत्रित किये, तता प्र प्रियानवियन से डियलेट के प्रसिक्षों के कप्छा शिक्षण में काफ़ी सुधार आया, अब प्रसिक्षों पार्थ योजना का सही रंग से निर्माण एवँपयोग करने में सक्षम हो रहे हैं, अब शुटकर्दा दौरा बनाई गई परियोजना है, परियोजना सफ प्रियोजना निर्मान और उसके उपयोग के प्रती ओधासींता की समस्या की निर्माने नहीं तू लगवग 31 दिनों तक दो क्रियात्मक परिकर्वनों के नुरूप कारी किया परिणाम सरूप यह देखा गया कि समस्या के अध्यान में चामिल सभी प्रसिक्षू पार्ट और इस प्रियोजना के अंतरगत या इस क्रियात्मक शोथ के अंतरगत कुछ शुझाओ जो निकल कर आये वो इस प्रकार है कि DL8 के सद्धान्तिक पार्टिक्रम में विविन्य सैक्षिक विशो की पार्ट यूजना निर्मान से संबंदित विशय वस्तूभी सम्मलित की ज समय शानी में इंटर्शिप प्रोग्राम के दौरान किये जाने वाले कारियों को भी स्थान दिया जाना चाहें। अगर हम उसको DL8 के सद्धान्तिक विशय में सम्मलित नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो तो हमारा प्रोग्राम जो नियामक संस्था होती है उसके हाथ में होता है तो हम अपने लेवल पर डाइट इस्तर पर इससे संबंदित प्रसिक्षण या कारिशाला को और्गनाइज कराकर बच्चों में पार्ट यूजना निर्माण के प्रती जो रुची होती और समझ होती है उसको भी विख्षित कर सकते हैं नेक्स्ट है इंटर्णशिप प्रोग्राम से पहले संस्थान में पार्ट यूजना निर्माण और उसके प्रियोग का अभ्यास कराना चाहिए बच्चों को इंटर् के दौरान डेलेट पर सिक्ष्छों का संस्थान के प्रवक्ताओं के दौरा अवलोकन एवं मुल्यांकन किया जाने की विवस्था की जानी चाहिए और यह सुझाओ भी हमारा और अपने बहुत महनत से इस प्रेजने अच्छा प्रेजनेशन दिया उन्होंने बहुत अच्छी तरह से एक शौ बहुत जल्दी 10-15 मिनिट के ही दुरेशन में उन्होंने एक्ष्म रिसर्च जो अपना प्रेजन किया वह बहुत थी ईप्टेव था उनका टॉपिक भी जी को बोलती हूं कि वो अपना प्रेजंटेशन प्लीज शुरू करें विनीटा सिंग मैं प्लीज अपना प्रेजंटेशन शुरू करें कि यह सब्सक्राइब आप मुझे सुन पारिया है यह मैं नमस्ते आपकी आवाज नहीं आ रही है मैं आवार जारी है हाँ हाँ ऑकिए वह सब्सक्राइब करुदहें कि मैं सब्सक्राइब करें थाएं workshop इस ओले आप सभी लोगों कौ मेरा सढ़न दीए थे हिए सहरु कर्या शुरू करिएhr इस अनलान पर शुरू को मेरा साधर नमशकार है यह दॉक्रम कौल Sumake से आज मैं जो प्रियात्ना सोध आपके सामने प्रस्तुत करने जारी हूं उस सोध का सिर्सक है प्रात्ना सवाम में छात्रों की कम उपस्तिकी संबंधी समस्या का एक अभ्यन एवं उसका उपाय आगे बढ़ने से पहले सुध की प्रिस्ट भूमी के अंपर कर हम यह जान ले साद्ना सवा में की सकति रहतित हैं कि अवश्य था रात्ना सवा विध्याली सिक्षांकार एक महत्वपूर्ण अंग माना जाता थाया विद्याले के धैनिक जीवर में अनुगसासन का प्रहला पाथ हम प्राथनासबह से ही शुरू करते हैं। प्रातना सभा किसी भी विद्ध्याले के एक ऐसा धर्पड है जो उस विद्ध्याले के भौतिक, सैक्षिक, समाजिक, मनसिक, सांस्पितिक और अध्यात्मिक वातावरान का एक साफ एवन स्पस्थ चित्र दिखलाता है प्रातना सभा नौ बालकों को अच्छे चरिते के गुड़ विक्सित करने में मदद करती है एवन देश भप्ती की भावना की विकास में भी मदद करती है प्रातना सभा इवास स्थान है जहां पर विद्ध्याथियों के साथ सूचना ही साजा की जा सकती है तरह प्राथना सभा नित्य नए बच्चों को मंच के माध्यम से समाचार पाथन समानेग्यान के प्रश्ण करने एवन उनकी अव्यक्ति की छमता के विकास का उसर प्रदान करती है उप्रोग सभी विंदों पर अगर हम विचार करें तो यह हम पाएंगे कि यदि छात्र प्राथना सभा के समय में अनुपस्तित रहता है तो छात्र के व्यक्तित्रों के सब्कुन विकास के कई पहलू कहीं न कहीं पीछे चूप जाते हैं इनहीं को ध्यान में रखते हुए छात्रों के व्यक्तित्र के समस पहलों के विकास को ध्यान में रखते हुए जो इस्वाज़ का उद्देश है प्राथन सभान में अधित स्वर्श्प क झात्रों के यह कुटू अगर差不多 तो सम्वंदी परिकल्पना के अंतरगयत हम देखते हैं कि चात्र प्राथना सभा के आयोजन के महत्तों को साइद उतनी अच्छे तरीके से नहीं समझ पाते अतब प्राथना सभा में अपनी उपस्तिती को अनिवारे नहीं समझते या फिर दूसरे सब्दों में कहें कि यदि चात्र प्राथना सभा के आयोजन के महत्तों को अगर अच्छे से समझेंगे तो आप प्राथना सभा में उपस्तित होना आवश्यक भी समझेंगे दूसरी परिकल्पना है चात्रों का समय पर स्कूल ना आने की वज़े से प्राथना सभा में चात्रों की उपस्तिती कम रह हुए और कई भाइ स्कूल खुले जब स्कूल खुले तो भी सोशल इसेंसेंग के पालन करते हुए हमें बच्रों को स्वे स्कूल बुलाना पड़ा जिससे कही न कहीं प्रात् नसवा जो एक मुश्चित समय पर आयुजित होती थी वह कही कहीं न कहीं डिस्टर्ब हुए जिससे की जो बच्चे थे वो प्रातना सवा डेली करने ही पाते थे या अल्टनेट देश्वे स्कून खुलते थे तो नहीं कहीं जो है उनकी उपस्तिती इस कि इसे बाधित होई और जो लास्ट परिकलतरा है प्रातना सबामें सिख्षों को की अनुपस्तिती की वज़े से तो प्राधना सभा में अनिवार में समझते हैं जैसा कि रुम सब जानते हैं जK that अर्डंवा अन्रें भी लगे होते हैं तो प्राधना सभा में उनकी और 100 परसंट स्वत करना भी एक बोट बड़ा चैलेंज है हम है अब दिन क्रिया विदी है तो सौध के अधिशयों को ध्यान में रखते हैं हुए कि अलोगण के मार्दम से हम ने हमने परोपन स्था प्रखवाativa क Jacqually क्या और खाट्र के यह जाने की कोसिब की को नर जो प्रखेश्ट यह पूल्त चातब्य Does a तक्षा में लगातार अनुकस्थित हो रहा है और साक्षातकार के मार्दयम से हमने प्रात्ना सभा में अनुकस्थित चल रहा है बच्चों के समस्याओं को या फिर उनके कार्णों को जानने की कोशिस की तथा उनके माता-पिता से भी इसकी रिगार्डिंग हम लोगोंने बा प्रात्ना सभा में डेली उपस्तित हो सके दूसरा चार्टे के अभी से बात की उन्हें समय में इस्कूल के समय में घरी लुकार्यों में ना लगाए और तीसरी जो हमने प्रियाविदी की वो थी प्रतिदिन सब प्रात्ना सब्सक्राइब करें तो एक निश्चित समय पर आयूजित किया गया और वो सभी वो सब्सक्राइब करने की पोसिस्ट की गई कि मुल्यांक़न के अंतरगत आख्रो के संक्राण एक बिशियरशन के आधार पर पूरे एंपत्रों सब्सक्राइब कर ना अढ़न ज oll痘ंथिया गया इस अध्यन के अंतरbahn कि फारीपकलटना जो हमने ब Regular भी तुट्टेवे परीकलफन पर हमने हमें चॉदिए जिसमें हमारी पहरी परिकलतना को अंतरि हो गत्वविंड़ी की गई वह यह झिए कि प्रांगह उच्छें को आज़क्ट को आफ गुट्रे वह हमने इस प्लास्टुम में थी आवह प्राथना सभा में जो बच्चे डेली आते थी उन्हें भी हमने उनकी उपस्थिती को अच्छा और करने के लिए मोटिवेट किया जिसमें कि अभी पोविड में आता देखा रहा है कि स्कूल में केवल 50-50% ही बच्चे हमारे डेली उपस्थित हो रहें तो जब प्राथना कर दो जो अभी इंटर्शिप में है और जब हम सपोर्टिब सुपर लिजब के लिए प्राथना सभा के लिए बच्चों का टाइम सी स्कूल लाने के लिए मोटिवेट किया गया जिसमें की बच्चों की उपस्तिती जो है अब इस फूल रहें चल रहें तो उसमें बच्च करते हैं तो वहां पर बच्चों को टाइम से स्कूल लिए मोटिवेट किया गया उसके हमारी जो बच्चों की उपस्तिती की वह पहले की तुल्णा में अच्छी है प्रातना सभा का निश्चे समय ते आयोजन किया जाने के पश्चाथ भी बच्चों की उपस्तिती को में बनाओ देखा गया है असाथ ही हम लोगों के तुछ यह प्रयास किया गया कि टीचर टीचिंग के दौरान इस्कूल के दौरान उन सभी कारियों से बच्चे जो की उनको सेक्शन कारियों में अउरोध हुख करने करते हैं तो उसके एकॉर्डिंग भी बच्चों की उपस्त द्वारा संचालित किया जाए तो प्रात्ना सभा में चात्रों की सत्पत्स उपस्तिती को हम सुनिष्चित कर सकते हैं उप्रोग्त गति विदियों को अन्य स्कूल में सवान प्रकार के बच्चों विसेष्टा रखने वाले बच्चों पर भी लागों किया जाए तो चात् चीजे थी जो हमारे इससे छूब गई और हम जानती ही एक्सम रिसर्च एक कंटीनिवस रिसर्च है तो जब हम इस रिसर्च को आगे कंटीनिव करेंगे तो हम इन जीजों को भी धियान में रखेंगे जैसे विद्याले की घर से दूरी बच्चेों के लिए बहुत बड़ा च चैलेंग चाह्तरे की आर्थिक समस्क्या हम जानते हैं कि सब्सक्राइब करेंगे पारिवार जब नगया गया तो उन चाहत्रों को कैसे कि वह उकहत कोmbre शकुल है कि वह उस बच्चों हो उस ताइम के लिए विद्ध्याले के लिए उस वेवासय में नालगा है शाथ्रे की दूची ये बहुत बढदा इंपरें वह बहुत एंपॉर्टेल कले करता है की चफ्यकूल में उपस्थति की चा  बहुत दो साल से स्कूल में कभी आ रहे कभी नहीं आ रहे तो यह भी एक बहुत बड़ा फॉइंट है कि छातों की रूची भी विद्याले आने में होनी चाहिए परिवार का व्यवसाय यह भी बहुत बड़ा अब ता व्यवस्ट अब करें का का लिजर फॉट कर लिजिए वाईल सीन्हें अब कर यंधा प्रोड प्रोड अप्राइश और अपने जब तो पिद लिए बारे तो यह जंगा लिए डिए ओन पलगी आपने आपने जो आपने यह विस्टति लिए तर विए तके लिए टे से वो बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है आप अपनी विनिता सिंग माम अपनी श्रीन शेरिंग बंद कर दीजे प्लीज हां थैंक यू सो मच अब यह अब मेरा है नहींट विनिता सिंग माम का जो प्रेसंटेशन था वो बहुत ही अच्छा था उसका topic मुझे बहुत पसंद आया कि उन्होंने चात्रों की जो उपस्तिती है उसको उन्होंने एक action research का topic लिया कि जो प्राथना सभा में उनकी उपस्तिती कम क्यूं होती है ये जो टॉपिक है यह एक टीचर ही इसको महसूस कर सकता है. जैसे हम आक्जिछ की बात करते हैं, तो हम प्रॉब्लम्स को पहले देखते हैं. कि हमने अपने आसपास के माहौर में, अपने परिवेश में, अपने शिक्षा में हमने क्या प्रॉब्लम को फेस किया और उसको लेकर करके हम एक्षिन रिसर्च को डिजाइन करते हैं और उसको इंप्लिमेंट करते हैं. तो विनीता सिंग माम का जो टॉपिक था, बहुत ही उसमें उनकी रुची के साथ-साथ उनका अनुभव बोलता है कि उन्होंने देखा होगा जरूर के विद्यालेयों में चात्रों के बीच में ये समस्या आती है, शिक्षपों को ये समस्या दिखाई देती है, उसको लेकर क उन्होंने बहुत ही अच्छा एक्षण रिसर्च का काम किया, उसके लिए मैं उन्हें बधाई देती हूँ, और इसमें जरूर हमारे जो विशेविशेशगे हैं, इसको बहतर बनाने के लिए अपने सुझाव देंगे, वो हम अंत में अपने विशेविशेशग्यों को अन शंकर सर्जी, उनको अम्रोहा डायेट से हैं, और उनका एक्षण रिसर्च का टॉपिक है, एक्षण रिसर्च प्रोजेक्ट और इंग्लिश दिक्टेशन इन अपर प्राइमरी स्कूल, ये भी बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है, मैं आप सभी लोगों से आशा करत हुँ कि आप लोग इस प्रेजेंटेशन को भी अच्छे से सुनें, देखें, समझें और इसमें अपने सुझाव अंत में हमें दें, तो मैं अपने जो थर्ड प्रेजेंटर हैं, उनको अनुरोध करूँगी कि वो अपना प्रेजेंटेशन स्टार्ट करें, रमा शंकर सर् अपना प्रेजेंटेशन आप तुरां स्टार्ट कर दीजेए, जी, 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 गुन्यन मैठम, बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका, क्या मेरी आवाज मिल पा रही है? ठीक है, ठीक है, सर्थ इसक्रीन जो मैं सेयर कर रहा हूँ, वो बिज अई, सेयर को धर्स, कंध ça, सopic और हों? जी, खुल अपूर्णिमूली की सच्डीए, जी, खुलेर अपिरस, क्क्रीवां मेरी दーチद्र में पारन कि shouldbacks दैन्यवां, उर्ण I start my presentation. I want to convey my high obligation from the bottom of my heart to respected director, sir, SCERT, joint director, sir, SSA, team SCERT, and especially I am very thankful to Gunjan Rodela, Madam, who has explained this to me, and all of you who are joining with us at the moment. Today, the topic of my presentation regarding action research is the problems of English dictation in our upper primary schools. As we know that all of us have faced this problem in any stage of our lives. Let's come to the point and start without delay. I hope that Hindi language will be the better language to explain this report to understand you very well. I think that in Hindi, if I can understand you in a better way, and all of us will be able to understand it in a better way, one more time, please welcome everyone. Abhinandan. As we know, our upper primary schools, those kids who are 6-7-8, they have to speak and write them in a better way. I was focused on that, and the upper primary schools, I can't write them correctly in their own language. I was going to monitor and supervision. So, I saw the teachers of English teachers, English as a second language are used to study and teach them in English later. They are used to pray for English or' degree, तरीके से लिख नहीं पाते हैं, तो इसी से सम्मधित मेरी एक्षन रिसेट्स की जो रिपोर्ट है, इसको मैं शुरू करता हूँ, इसके अगर बात करें, इसके परीशे की अगर बात करें, तो यह एक ऐसी रिपोर्ट है, जो ऐसी प्रिकरिया और पदिती को खोजने का प्रियास करती है, जिससे कि हमारे अपर प्राइमरी स्कूल के जो चात्र हैं, वो अंग्रेजी को ऐसे सेकंड लेंग्वेज के तौर पर अच्छी तरीके से सीख सकें, यानि उनको डिक्टेशन का प्रियोग करके वो सेकंड लेंग्वेज के तौर पर इंग्लिस को अच्छी तरीके से सीख सकें, और यह एक क्लास्रूम बेस्ट और टीचर इनिसियेट डॉकुमेंट है, जिससे हम जो ट्रेडिशनल हमारी डिक्टेशन की प्रिकरिया है, उसको रिप्लेस कर सकें, एक नई इनोवेटिव प्रिकरिया से, जिसमें बच्चों को जो डिक्टेशन की क्लास है, वो बोरिंग ना लगे, और उनको डिक्टेट करा हुआ लिखने में उनको डिक्टेट करने में बहुत आसानी हो, उनको एंजोई आए और उनको वो इंट्रेस्टेट हो, तो ये एक प्रियास है, इसमें कच्छा 6 से 8 तक के हमने 97 बच्चों को एजे सेंपल लिया है, और डाटा कलेक्शन की अगर इंट्रव्यूस को सामिल किया गया है, साथ ही टीचर्स का जो अब जर्वेसर रहता है क्लासरूम में, उसको भी हमने इसमें सामिल किया है, यानि हमने कुल मलाकर पांच एक्टिविटी का सहरा लिया है, 97 बच्चों को सिंपलिंग के तोर पर लिया है, और खक्चा 6 से 8 तक झाएं, यानि बच्चे इसमें इसमें बॉलता है और बच्चे उसको सुनते हैं, लिखते हैं, और उसके बाद में टीचर से उसके कराते हैं, यह इस पिर्करिया में, डीक्टेशन की पिर्करिया में हमारी जो इंग्लिस की जो skills हैं, यानि L, S, R, W, listening, speaking, reading and writing, उन सभी का development होगा, बच्चों का, जो सुन भी सकेंगे, समझ भी सकेंगे, और उसके बाद लिख भी सकेंगे, और उसके बाद English को as a second language, सीख भी सकेंगे, यानि इस research project में ये बताया गया है, और ये आपको बताने की कोसिस की गई है, कि डिक्टेशन की जो पारंप्रिक प्रिक्रिया है, उसमें कुछ नया करने के लिए, हमें कुछ activities को अगर हम उसमें सामिल कर लें, तो बच्चे ज्यादा अच्छी तरीके से इंग्लिस को सीख सेखेंगे. स्कति दूसरी हमारी प्रोलम है, हुआ किस तरीके से रचेटराइब oynाल सुथ फरियोड जिस कि अठ्ञएं कि दूसरी हमारी मेलम है, हम है सबुछुट जर लदनींय स्किल आजए या second language, यानि second language की तोर पर English किस तरीके सा बच्चों किलिए लाभकारी हो सकती है, यानि इक्टेशन की परकारिया इंग्ली को सीखने में किस परकार लाभकारी हो सकती है. हमने प्रोबल्म को फर्मिलेट कीया है, is how is the how is the student's ability to on listening by using dictation technique dictation की जो टेक्निक है उससे किस परकार लिसनिंग की जो हमारी अबिलिटी है वो डेबलब हो सकती है और how can dictation technique can increase student's ability in listening skills यानि खास तोर पर बच्चे की listening जो हमारी ability है उसको डेबलब करने के लिए यहां प्रयास किया गया है objective कि अगर हम बात करें तो इसमें मुख्य तोर पर तीन objective को सामिल किया गया है to find out to what extent could dictation activities help people's learning of English as a second language यानि English को second language के तोर पर सीखने के लिए किस प्रकार dictation की प्रक्रिया या डिक्टेशन की activity है वो साहक हो सकती है और किस प्रकार English की जो traditional dictation exercises है उनको किस प्रकार हम replace करें एक नई innovative प्रक्रिया के दुआरा और किस प्रकार dictation को use करने के बाद हमारी जो favorite language teaching है उसको हम implement कर सकते हैं और हमारी learning की methods कौन-कौन सी होंगी और उनको किस प्रकार सुदभारा जा सकता है theoretical review की अगर हम बात करें तो इसमें हम dictation को भली बाती जानते हैं कि dictation क्या है कितने प्रकार की होती है dictation क्या है और कितने प्रकार की होती है इसको इसको अच्छी तरीके से मैं यहां 108 में आपको बताय देता हूँ चुकि अगर मैं जादा इसको डेटेल में चलूँगा तो बहुत जादा समय हो जाएगा और चुकि हमारे पास समय की थोड़ी सी कमी है यह जैसे कि आपको बता है dictation एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे किसी भी भासा को सीखने और समझने के लिए प्रियोग किया जाता है इसमें एक पैसेज को अध्यापक के दौरा बोला जाता है पच्चे अची तरीके से सांती से सुनते हैं और उसके बाद में उसको अध्यापक जैसे जैसे बोलते चले जाते हैं बच्चा वैसे ही लिखता चला जाता है, और उसके बाद बच्चा स्पेलिंग चेक करानी के लिए अध्यापक के पास जाता है, अध्यापक उसकी स्पेलिंग को चेक करते हैं, तो यह पारंपरिक तो पर देखा जाया, पराने समय में से अब तक, यह प्रिक्रिया बड़ी ब बोरिंग हो जाते हैं बच्चे और उनको कुछ इंट्रेस्टिंग एसा दिखाई नहीं कोई देता है जिसा है कि वो लंभे समय तक लास में कुए एक स्वें। इसमें वही तीन परकर हिजा है competition और elicited imitation इसमें पांच परकार के dictation का फ्रियोग किया गया है advantages की बात करें तो इसके मुख्य advantages जो है dictation के वो आप भली भादी जानते हैं इसमें language skill का development रहता है speech जो हमारी writing की बहुश हथादी है और हम एक तरिके से practice कि जो हमारी रहती है listening के तौर पर और उसको develop करने के लिए listening जो हमारी है वो develop हो जाती है or listening skills जो है हमारी वो भी develop हो जाती है बच्चों की spelling इस spelling को recognize करना और उनको grammar rules जो है उसके और उसके grammar rules के जो skills हैं उनको भी develop करने में आसानी हो जाती है और sentence को formation के लिए sentence को बनाने की में वो पारंगत हो जाते हैं dialogue और उनको correction करने में पारंगत हो जाते हैं handwriting उनकी सुदर जाती है और spelling errors जो है उनमें भी reduce हो जाता है यानि spelling में गलतियां करना बच्चे धीरी-धीरे कम कर देते हैं क्योंकि dictation की प्रकरिया बहुत परानी है कि किया जाता है जिससे बच्चे की listening skills के साथ साथ और भी इतनी skills है वो develop होती रहती है research अगर method की बात करें तो research method में हमारे इसमें क्लमलाकर जैसा के आपको पता ही है इसमें हमने ककच्च 6-78 के जो basic ॉ अब क्च्च्च 6-78 के जो basic schools होते हैं हमरे खास 망 में अब्रया कि उपती सभी लेड कि आए कि उ प्पद्वेर्च..ू आट इस बच्छों को सामिल की fix लोग मैं को सामिल किया है इसमें वही मैं एज रेंज की अगर बात करो तो वही 10-15 साल की एज रेंज है, जिरको सामिल किया है, बच्चों की बेक्ग्राउंड जो है वो ग्रामीड है, और ग्रामीड परिवेस में पले बढ़े हैं, इनके पारिवारिक माहॉल जो है इंगलिस के बोलने, लिखने, पढ सामिल किया गया है, रिसर्च मेथट की बात करें, तो इसमें हमने कुल मलाकर पांच एक्टिविटी का प्रियोग किया है, वो जो पांचों एक्टिविटी हैं, वो हमारी रिजल्ट हमें प्राप्ट कराने में उनको हम आसानी मिली है, जो मैथट है हमारे रिसर्च के उसमें हमने डाटा कलेक्शन के लिए हमने पहले जो परकरिया जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो चितर आप देख रहे हैं, इसमें हमने प्लानिंग की है, उसके बाद में हमने एक्टिविटी किया है, और फिर इसी परकार हमने प 97 बचे लिए है इसमें हमने कुल मिलाकर जो activity किया है वो activity 5 है और इनको activity करने के पाद में जो data collection हमें करना है उसके लिए हमने कुल मिलाकर 2 interviews conduct किये हैं और 3 questionnaire administered किये हैं observation भी किया है class में और एक checklist का भी प्रियोग किया है जिसे बच्चों के रुजहान और बच्चों के जो perception है जो pre-test से पहले और post-test यानि टेस्ट के बाद जो उनके रुजहान और जो उनके बरताओ और जो उनके experience में जो बदलाओ आया है उसके लिए भी हमने यहां पर जगह द करने दो रोड़े बच्चों के सुनने समझने और बाक कि निरमाल की कलाद विक्सित होथी है तर दूसकी पार्सियल टिक्टेशन की अगर बात करें तो इसमें हमद्चों को जो डोडों में बढ़ाते हैं तो इसमें सुनने नहीं एक गुरुप बनाते हैं, टेक्स्ट को दो भागों में बाट लिया जाता है, और आधा-धा टेक्स्ट दोनों बच्चों को पढ़ना पढ़ता है, एक बच्चा बोलता है तो दूसरा बच्चा लिखता है, इससे बच्चों की LSRW यानि चारो स्किल्स डेवलप होती है, तीस जो एक एक करके रुप में कार्रे करते हैं, जो घंटी बजते ही रुप में बच्चा बच्चों की बावना डेवलप होती है, और जब टेक्स्ट समापत हो जाता है, उसके बाद ये पर ग्रिया समापत हो जो कुछ भी हमने बोला है और लिखा है, उसको एक दूसरे से आप में डिसकस किया जाता है, तीसरा हमारा है ग्रामर डिक्टेशन, इसमें ग्रामर डिक्टेशन में पांच्छे का ग्रुप में बच्चों को बिठाते हैं, इसमें अध्यापक बोलते हैं, बच्चे ब्रीफली जो है इंपोर्टेंट वर्ट्स को लिखते हैं, फिर ग्रुप अन्तिम जो हमारी activity है, वो composition dictation है, इसमें बच्चों को हम गुरूप में बिठाते हैं, जिसमें अमूमन 4 से 6 बच्चे होते हैं, अध्यापक इसमें बोलते हैं, बच्चे बोले गए टेक्स में से परिचित, यानि जिन सब्दों को जानते हैं, उनको लिखते हैं, नोट डाउ इसमें बच्चों की सुनने की, समझने की, पढ़ने की, लेने की, और बाग के निरमाल करने की, यानि सेंटेंस को फॉर्म करने की जो ability है, वो विक्सित होती है, साथ ही English की जो हमारी skills है, वो सभी LSRW skills है, वो develop होती है, डाटा कलेक्सल की अगर हम बात करें, तो हमने इसमें two structured, semi structured interviews, और two sets of structured questionnaire का, हमने इस्तमाल किया है, और teacher जो class में रहता है, वो observation भी उन्होंने किया है, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें interviews हैं, और इसमें questionnaire को भी हमने सामिल किया है, जिसमें yes or no type के questions भी हैं, और बहुत सारे हमने बच्चों के रुजहान जो है, strongly agree और agree में उनके opinion को लिया है और उसको यहां mention किया है, टीचर के दुआर एक checklist का भी used किया गया है, जो observation checklist के नाम से जानी जाती है, उसके बाद अगर हम, हमने दो condition यहां देखिए, situation prior to the research और उसके बाद situation after the research, इसके बाद में जितनी भी हमने innovative activities की, उससे पहले जो बच्चों का traditional dictation के बारे में उसको हमने note किया और उसके बाद में जो हमने activity कराई, जो innovative activities थी English dictation की, उसके बाद जो बच्चों का क्या रुजहान था, क्या perception था और क्या result हमारे सामने आया, उसको मैं आपको अच्छी तरीके से यहां स्क्रीन पर सम्झाने की पोसिस करूंगा, तो हमारे पार्ट हैं इसके pre-test और post-test, आप देख रहे होंगे कच्छा 67 के जो बच्चे हैं उनको हमने strongly agree, no opinion और strongly disagree में इसको divide किया है, जैनि तीन तरीके से हमने उनके opinion लिये हैं, जैसे पहला इसमें परसन है dictation helps my learning, dictation मेरी learning में को help करती है, तो इसमें देखिए आप strongly agree, पहले इतन लेकिन post-test, उस new dictation प्रकरिया को apply करने के बाद में, जो result है हमारे वो सामने आप देख रहे हैं, strongly agree में बहुत सारे बच्चे जो है वो level उनका बढ़ गया, जो strongly agree है इस चीज से के dictation में नहीं तरकीवों को नहीं जो innovative ideas हैं, उनको सामिल किया जाए, तो कितना सुधार हो सकत है, इसी तरीके से हमारा pre-test और post-test में dictation makes me happy, यारी dictation से मुझे खुसी मिलती है, इस पर हमने उनके रुझान या perception लिये, जिसमें आप सामने देख रहे होंगे, pre-test, pre-study में आपने देखा क्या है condition, और post-study में आपने देखा क्या condition है, strongly agree में भी संख्या बढ़ गई है, और हमारी जो result है, वो अपना काम उसने किया है, dictation brings me satisfaction, यारी dictation से हमें संतुष्टी मिलती है, ये भी आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, किस परकार pre-test में condition थी है, और किस परकार की condition post-test में आ गई है, यारी post-study हमने क्या difference हमारे बच्चों के perception में और उनकी experience में देख रहे होंगे, इधर strongly agree pre-study में कितनी है, और इसके बाद strongly agree की संख्या post-study में कितनी है, ये हमारे differences है, उसके बाद आप देख रहे होंगे, I like to have more dictation, कि मुझे dictation की पिरकरिया बहुत पसंद है, इसमें भी आप pre-study और post-study के जो आंक्रे हैं, वो आप अच्छी तर perception, जो dictation पर है, before or after, क्या difference आए है, इसी परकार ये भी आप, ये summary है, dictation brings me satisfaction, I like to have more dictation, ये आप सारी चीज़े देख रहे होंगे, और overall अगर हम बात करें, तो ये आप आप आंक्रे इसमें देख रहे हैं, क्या difference आए है, यानि overall अगर देखा जाए, तो हमारी जो dictation की जो न इसके हमने यूज किये, जो five activities हैं, जिक्सा dictation, partial dictation, running dictation, grammar dictation और composition dictation, इनका यूज करके हम पारंपरिक जो dictation की परकरिया है, उसको सुधार सकते हैं, बच्चों को enjoy, आए, interest आए, और बच्चे अची तरीके से इंगलिस को सीख सकें, इसमें हमारी जो ये जो एक प्रयास थ इसा सुधार पारंपरिक डिक्टेशन की परकरिया में हो सकता है, और उसके इस्थान पर हम नई परकरिया को अपलाई कर सकते हैं, सकारात्मक हम को परिणाम भी दिखाई दिये हैं, तो ये जो हमारा चोटा सा परियास था, I hope that आप सभी लोग अची तरीके से समझ गए हों आपका जो प्रेजंटेशन था, नो डाउट बहुत ही अच्छा था, आपने तो एक्शन रिसर्च के उसमें पूरा पी एच्डी ही अपना प्रेजंट कर दिया, मुझे ऐसा लग रहा है, आपने इसमें बहुत मैहनत करी है, और बेसिकली मुझे आपके टूल्स बहुत बाकी एक्शन रिसर्च ओवरॉल तो अभी हमारे जो विशे विशे शक्व्य हैं, वो हमें गाइड करेंगे कि उसमें क्या बहतरी और हो सकती है, पर जो आपने टूल्स बनाए जो बच्चों के लिए, उसमें आपने, I feel happy to do dictation work, or क्या था, dictation brings satisfaction, it makes me happy, I like to have more dictation, जो यह त आपका काम बहुत इंट्रेस्टिंग रहा, भले ही वो dictation से related था, subject से related था, और बच्चों को ऐसा लगा नहीं होगा कि वो पढ़ाई की विशे में बात कर रहे, वो happiness and satisfaction के बारे में बात कर रहे होंगे, तो it was really a very good work from your side, और बाद में मैं अपने विशे विशे शर्गयों से इसमें जरूर सुनना चाहूंगी feedback कि उनको इसमें क्या सुधार की आवशक्ता महसूस हो रही है, अब मैं अपने रमाशंकर जी को thank you कहने के उपरांत मैं Amita Singh Ma'am, हमारी जो fourth presenter है, उनको present करने का नुरोध करूंगी, और उनसे आशा करती हूं कि वो अपना जो presentation है, वो जल्दी से present करें क्योंकि हमारा time वैसे भी over हो चुका है, तो Amita Singh Ma'am, आप मुझे सुन पा रही है, तो फ्लीज अपना presentation जल्दी से start कर दीजे. एक मिनट मैं बीच में इंटरॉप्ट करूंगी, जो हमारे attendees हैं, वो भी बीच में चैट बॉक्स में या फिर वैसे messages कर सकते हैं कि उनको प्रोग्राम के कॉमेंस पे प्रोग्राम पे कॉमेंस डाल सकते हैं कि उनको कैसा लग रहा है या उनको क्या सुझाव देना हैं, वो ओके मितामां, आपका प्रेजनेशन फिर्ट करते हैं, कुम właściwie देख पार कि अब बिक है महां दिख रहा है आप एक बिच्झ जिय कर दीजिए। मेंने शेयर का आप्शन क्लिक करके स्क्रीन शेयर क्या का स्क्रीं शेयर हो रही है का वह रही है जाओ हो हो मूल हूल हुल मेरी अबाज शेयर हो रहे हैं स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करते हैं इस अपना माइक जो है उसके मुट करते हैं अपना माइक आप कर लेजिए आज का जो मेरा टॉपिक जिसको मैं आपके साथ शेयर करना चाहूं नहीं यह मेरे एक्सपीरियंस है उस तोरान के जब कोविट 19 के समय में हमें आप सब्सक्राइब करने क्लासिए और अपना स्टार्ट करना पड़ा और हम बिलकुल भी इस लिए प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्र नहीं थे तो उस तोरान मैंने जो कुछ कि मैंने देखा और समझा उसको एक्षिन रिसर्च के रूप में मैंने डॉक्यमेंट किया है इसको आपके चाहर करते हुए मुझे बहुत खुशी महसुस तो रही है और आप सब का धन्यबाद कि आपने मुझे यह शेर करने का मौका दिया जो उसमें मेरी दिक्कत थी वो मतुरा में उस समय जो पढ़ रहे थे डिलेट सेकिंड समस्टर के यह उस तौरान की के रिसर्च राइटेंट अप्रेल ट्विटी ट्विटी से नाइंथ में ट्विटी ट्विटी के बीचे काम किया गया था देवर एलक्टेंट तो इस्टडी इन ओनलाइन क्लास तो इसी दूसरों में तो बच्चों ने इसमें काफी जील शो किया और वो काफी इंटरस से इसमें प्रेजंट होते थे लेकिन कुछ समय के बाद ऐसा लगा कि उनका जो एंथूसियास्ट था वो धिरे-धिरे करके खतम होने लगा है और वो अब उतना इंटरस से पार्टिसिपेट से लुक नहीं कर रहा है युशन था तो इस स्वाशिन कि जो अचेटिव दो पहला तो ये था कि मैं ये जानो कि बच्चों की अरूची जो हो रही है उनलाइन क्लास्ट के लिए वो क्यों हो रही है दूसरा मेरा जो अब्जेक्टिव था कि मैं इनका इंकर दुबारा ओं recipe वी कैसे डवलब कर सकते हूं। ये जो सटड़ी है ये ऐसलिये स्टी थक्शनिविकेण्ट है की हम जिस양तर दरह है जिस समय में इस जुब एंध्य में रहा हैं उस समय में ये ऑनलाइन ट्राकॉम में आपकेंचने टेडेया अपन होती है ये सबी इस टेकोल्डर को इसके अलाबहा इसके जो स्टेडी के रिजर्ट्स है वो यह भी कही नहीं लाइट फ्रो करेंगे कि किस तरीके से हम ओनलाइन क्लासिस का इफेक्टिव इंप्लिमेंटेशन कर सकते हैं, तो स्टेक्मिंग जो प्रॉब्लम है हमारा डिक्रीजिंग इंट्रस्ट इस स्टेडी की यह है कि यह सिफ डियलेट सिकिंड सेंस्टर के स्टुडेंट्स पर जो समय डाइट मतुरा में स्टडी कर रहे थे उन पर ही की गई है और जब एनलेसिस हमने कॉज का किया यह हमारा अनलेसिस अर्टी दो तरीके पर बेस्ता एक तो सैफ अब्जर्वरशन पर वेस्ता और इसके अलाबा भच्छों से बात्षीत करके हमने जुम इन्फॉर्मल जुम मीटिंग में जब उनसे बात की तो कुछ कुछ पॉजस हमको समझ में आये सबसे पहले जो पी जो चीज हमको समझ में आये की इम परस्नालेटी होती है ओनलाइन च्लास में जब हम पेस्टो फेस पिसी बच्चे को कुछ बता रहे होते हैं तो गापको अपरसें काथा है कि he is also a person and the teacher who is teaching is also a person लेकिन जब चीज़ें में चीज़ें में चैनिकल हो जाती है को वह इंटरस्ट कहीं लोग लुगता है और यह जो रिजर्ट था यह इस बात पर बात बेस था कि ह आपने जब इस्टुडेंट से रिस्पॉंस लिये तो उन्होंने हमको ऐसा बताया तो इस एफेक्ट और इट कैन बी इन कंपूल दूसरी जो प्रॉब्लम थी वो थी इंटरेक्टिविटी क्योंकि बिल्कुल नहीं शुरुआती तो क्लास्रूम पे हम सिर्फ लेक्शर कि जो चीजें हम ओफ लाइन में करते हैं वो हम नहीं कर रहे थे यह भी स्टुडेंट से बातशीत में निकल गया और इसको भी कंट्रोल किया जा सकता था तीसरी पात मुझे जो अब्सर्वेशन से मैंने पील की हो थी कि बच्चे जो हैं क्लास को लेने के लिए अगर हम वैसे ही ओनलाइन क्लास सेम सेनारियो में ले तो शायद बच्चों का इंफ्रस्ट दुबारा जाग सके या बच्चों को जिस तरीके से हम कुशिंस ओफ लाइन क्लास में पूशते हैं उसी तरीके सगर पूशिशन पूचे तो एक इंटरेक्शन की प्रॉब्लम भ कि अपने टॉपिक में सब चीज से मेंशन कर दे कि हम आज के टॉपिक में क्या-क्या पढ़ा रहे हैं यह एक लाकिंग टाइम मतलब एक लाकिंग थी हमारी ओनलाइन क्लास समें कि हम शुरू में मेंशन नहीं कर रहे थे तो बाच्चे बोट फील करते थे तो अगर हम यह है इसको बतादीं तन उनका इमपर्ट उपाने से उन्की जो आंद्रसर है वो दोबारा जाग सकता है इसके लिई जो एक हफ्टे का टायम लिया इसमें एक हफ्टे का टायम लिया इसमें एक हफ्टे के दौरान हमने वाइद वोड का यूज करती हुए चुकिह पहले ही है कि हम लेक्शर जो प्रजेंट करेंगे वो वाइट वोड के साथ जिसे हम क्लास में ग्रीन बोर्ट से करते हैं सेम वाइट वोड से लाइफ टेलीकास्ट करेंगे तो इसके लिए हमने वाइट वोड का यूज लाइफ सेशन जो कुछ भी हम पढ़ा रहे थे वो सीधे-सीधे जो लैप्टॉप एंडवाइट फोन है उस पर विल्कुल लाइफ क्लास्रों की तरह टेलीकास्ट किया गया इसमें जो हमें बटील की ज़रूरत पड़ी वह एक वाइट वाइट वार्ड मार्कर तो था ही था इसके अलाबहा आपके पास अगर कैमरा एंडवाइट फोन हो और उसको फिक्स करने के लिए ट्राइपॉड हो और एक आपको जूम या गुगल मीट का एप इन चीजों की मुझे चुरूरत पड़ी और यह जो है इस तरीके से मैंने एक हफ़ते तक क्लासेज ली शुरुआत में ही सारी चीज़े क्लियरली मेंशन करते गए और जो भी कोशिंस होते हैं लगातार इंट्रोड़क्ट्री और डेवलपिंग कोशिंस के साथ लास्ट में इवेलियोटिव कोशिंस भी बच्चों से पूछे गए और एक हफ़ते के बाद में हमने एक इंफॉर अच्छी रिजल्ट में उसमें मुझे लगा कि शुरू शुरू में तो दो तीन लेक्टर में तो शुरू में उनको बहुत अच्छा लगा लेकिन फिर धीरे धीरे उनका इंट्रेस्ट रेट जो है वो नीचे की तरफ जाने लगा और उसके भी बच्चों ने कई अपने अ लेंट जो थी लेक्टर की वो बढ़ जाती थी इसकी बचे से बच्चे फटीग करते थे यह दोनों ही चीज़े स्टुरेंट से हमारी इंक्वाइरिंग के दौरान पता चली तोनों ही फैक्त थे और पूर कनेक्टिविटी भले ही आउट अट अफ कंप्रोल हो लेकिन हम ल प्रेजंटेशन का यूज करें तो वाइबूट पर राइटिंग का जो टाइम है वो कम होगा और बचों को बहुत अधिक देर तक स्क्रीन टाइम नहीं देना होगा और दूसरा अगर पूर कनेक्टिविटी भी है तो जिस समय कनेक्टिविटी हो उस समय वो क्लासे हम बच इसमें पावर पॉइंट प्रेजेशन हमने विफूर हैं तयार किया और उसको एक्स्प्लीट कर दिया क्लासेश में और इसके साथ साथ जो भी हमने क्लासेज ली थी उनकी रिकॉर्डिंग भी हमने जो इंस्टिट्यूट की वेबसाइट है उस पर अबलेबल कर वादी इस उनके हिसाब से यह क्लियर ली शो हुआ कि पावर पॉइंट प्रेजेशन के साथ जो मेंटल फटीग वाला एक प्रॉब्लम थी और जिसकी बज़े से उनका इंटरस्ट इक्रीस हो रहा था वो सौर्ट आउट हुई है इसके साथ यह भी पाया गया कि अगर हम को कर रहा था इसके अधार पर हम एक कह सकते हैं एक्शन रिसर्च के आधार पर की रिकॉर्ड इडियो ऑफ ओनलाइन क्लासेज जो है वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के साथ हम जब अबलेबल कराते हैं इस्टुडेंट्स को तो वो नाकिबल एफेक्टिव होता है ब वीडियो करें जो अधार प्रेजेंटेशन था एक्दम आए होप की एक्शन रिसर्च में आपने सारे पैरामीटर्स को स्टेप वाइस बहुत ही अच्छी तरह से प्रेजेंट किया और आपने एक्शन हाइपोथ प्रेजिस की भी बात करी जब अभी हमारे जो प्रेजेंटेशन इसी वज़े से है कि जिनको एक्शन रिसर्च की समझ नहीं है या जिनको एक्शन रिसर्च नहीं आता है वो उसको करके और देख करके उधारन के रूप में देखें और समझ जाएं कि किस एक्शन रिसर्च होता क्या है। पिछले व्याख्यान शिंकला में हमारे तीनों विश्षिषग्यों ने हमें यह समझाने का प्रयाज किया था बहुत अच्छा उन्होंने लेक्छर सिर् mentor शिरिस चलाया था जिसमें उन्होंने हमें एक्षन रिसर्च के बारे में बताया था आजका आपका ये प्रेजंटेशन उस पे एकदम खरा उतरता है आपने सारे स्टेप्स को और बहुत ही जादा समराइज फॉर्म में जैसे एक्षन रिसर्च होना चाहिए वैसे आपने प्रेजंट किया और आपका टॉपिक भी बहुत रेलिवेंट था हमारे ओनलाइन लेक् चाहिए क्पडेश यजय डिस ड्सक्रण चेनल्क करिए और उसको अपस्टोंध के परीक्ष में देखने का प्रयास केक्च कि अई जा सकता है तो एक wonderful presentation next कि भाग बाद अपने जो next presenter है दिनेश कुमार-यादव सरुन से उरोध करूँंगे कि वो अपना प्रेजंटेशन प्रस्तुत करें. जी मैं में नमस्ते. नमस्ते सर. चलिए फाइनली कल से महनत करने के बाद आप जुड़ पाए. मुझे इस बात की बहुत खुशी है क्योंकि कल से आप बहुत महनत करके इसमें आज आप आए हैं. तो बहुत अच्छी बात है कि आप इसमें जुड़े. चलिए आपका प्रेजंटेशन शुरू करते हैं और आपका प्रेजंटेशन हम देखते हैं. आप अपना प्रेजंटेशन स्टार्ट कर दीजे सर. आपका प्रेजंटेशन स्टार्ट कर देखते हैं. आपका प्रेजंटेशन स्टार्ट कर देखते हैं. हो रही है सर, हो रही है. आप शुरू कर दीजे सर. जी मैम. सबसे पहले मैम हो रही है, इसमे मेरे में दिखा नहीं रहा है. इसमें नई आप प्लीज आप शुरू रखी सर हम लोगों को सब दिख रहे हैं क्रियात्मक्षोद एक प्रतिक्रिया एक प्रक्रिया पूरा आ रहा है सर आप स्टार्ट चलिए सबसे पहले सिर्टी के निदेशक सही शिच्छा निदेशक और गुंजन मायम का विशे सूत्व इता में कार्ज़त हूं मैं आज जो मैं प्रजेंटेशन कर रहा हूं इसमें मेरा जो क्रियात्मक्षोद पूर हुआ नहीं है भी मैं इसको यह मेरा यह प्रक्रिया गतिमान है पीच में तीन दिविशी जो आनलाइन कारिशाला हुई थी इसके पहले भी एसी आटी दोरा ए उसी का मैरे इस पे मतलब बहुत कुछ अपना अक्शन डिसर्श प्लान बनाने का प्रयास किया है इसमें आप सभी का सुझा मारदरशन चाहिए कैसे तरह से कैसे हुआ है तो उसके मैं चर्चा करता हूं या उस पे उन्होंने एक्शन डिसर्श का क्राम किया है और इसमें इस स्लाइड दिखाये खनवेची, इसमें उन्होंने परीचय के तौर पे कुट लेवन के कुट लेवन की उन्होंने बरिभाशा रखी है, जिस संदर्ब या छेत्र में समस्या उत्पन होती है, उसी संदर्ब या छेत्र में उस समस्या का समधान किया जाए, तो हम शोद और पहता तरीके से समस्या का निदान कर सकते हैं, क्रियात्मक शोद एक प्रक्रिया है, जिसमें विभे नगती विधियां व्यवस्तित रूप से करके शिक्षन के किसी भी पहलों से समध्य समस्या का हल निकाल सकते हैं, यह उन्होंने क्रियात्मक शोद का परिशे दिया है, आग अभी कल्प, निर्माण एवं उपकरणों का विकास करना, छटा योजना का क्रियानवन, प्रदत का विश्लेशन कर निशकर्ष निकालना, अनुसंधान प्रतिवेदन तैयार करना. ये उन्होंने क्रियात्मक अनुसंधान के स्टेप्स को बताया है, उसके बाद उन्होंने समस्या की पहचान करने के सोपान के अंतरगर तीन कारे बताएं हैं, जिसमें उन्होंने समस्या का चयन करना, कथन लिखना और समस्या का उद्देश लिखना बताया है, पिर उन्होंन विद्यार्थियों में अनुशासन हीनता, विद्यार्थियों द्वारा गणेत विशय में रुचीना लेना, उनकी शैक्षिक उपलब्धी तथा उनके द्वारा वर्ण माला का अशुद्ध चरण करना, इस प्रकार उन्होंने समस्या के विबिन पहलू बताएं हैं, फिर उन उन्होंने समस्या कथन को रखा है हमारे सामने, क्रियात्मक शोद के शेशक में तीन जानकारिया उन्होंने दी हैं, चर अथवा समस्या, जन संख्या का समू जिसको हम इंगलिश में सैंपलिंग कहते हैं, फिर शोद का प्रकार अथवा शोद की विधी, इस प्रकार उन्हो पुर जन्पद एटा के कक्षा तीन के विद्यार्थियों में शर, शर और सर, I think मैं सही से शुद्ध उचारन कर रही हूं, शर, शर और सर के शुद्ध उचारन के अभाव को दूर करने में उचारन स्थान, संबंदी अभ्यास गति विद्यों के प्रभाव का अध्यान, उन् जिस पर क्रियात्मक्षोद किया जाएगा, इस शोद में सहायक सामगरी एक उपचार है, इस क्रियात्मक्षोद के कथन में चर एक समू एवं शोद के प्रकार के बारे में जानकारी दी गई है, इसलिए या कथन उपियुक्त है, इस प्रकार उन्होंने अपना क्रियात्मक अब उदेश का निर्धारण समस्या की पहचान के अंतर गती उदेश का निर्धारण किया जाता है शिर्शक लिखने के पश्चात उससे संबंदित उदेश लिखने चाहिए क्रियात्मक्षोद की गुणवत्ता उदेश्यों की शब्दावली पर निर्भर होती है इसमें उन इसके उपरांत परिकल्पना उन्होंने बनाया है जिसमें उन्होंने कहा है शोद करता संबंदित साहिट को ही समस्या का आधार बनाते हैं और उसी को परिकल्पना बनाने में उपयोग में लेते हैं इसलिए अधिकतर शू ने परिकल्पना बनाई जाती है जिसको हम नल hypothesis कहते हैं इसके उपरांत उन्होंने जो स्लाइड प्रस्तूत की है उन्होंने संबंदित साहित की समीक्षा आइधिंक ये रिव्यू ओफ लेटे लिट्रेचर के बारे में उन्होंने बताया है इसको मैं थोड़ा सा स्किप करती हूँ मैं उनके जो उन्होंने कार किया है उस पे फोकस करते हुए शूने कल्पना उनकी परिकल्पना सौरी नल हाइपोथिसस पड़ती हूँ क्रियात्मक्षोध में शोध करता अपने हिसाब से कोई भी परिकल्पना नहीं कर सकता इसके लिए उसे संबंदित साहित की समीक्षा करनी होती है शूने परिकल्पना कक्षा कक्ष में उचारण से संबन्दित अभ्यास गति विद्धियों को करने के पूर्व तथा पश्चात विद्यार्थियों के हिंदी उचारण के उपलब्धी के औसे तंकों में कोई सार्थे कंतर पाया गया है उपर युग दो प्रकार की दी गई नियादर्ष विद्धियों मे से क्रियात्मक्षोद में असमभाविता नियादर्ष से ही सोशद्य नियादर्ष जादा सटीक है क्योंकि अध्यापक उसी कक्षा में विद्यार्थियों पर क्रियात्मक्षोद करेगा जिसको जिनको पढ़ाता है इस प्रकार उन्होंने नल हाइपोथिस के बारे में बता जाते हैं, उन्होंने ऐसे शब्द लिये हैं, जिसमें श, श, और स, का उचारण, फिर उन्होंने मुल्यांकन प्रपत्र का यूज किया है, ये उनके उपकरण है, मतलब की टूल से, फिर उन्होंने प्रयोगात्मक अभिकल्प, इसका उन्होंने अभिकल्प ही उपियोग में लाया जाता है क्योंकि क्रियात्मक शोध अध्यापक अपनी कख्षा के विद्यार्थियों पर ही करता है इस प्रकार उन्होंने प्रयोगात्मक अभी कल्ट का मतलब की प्रिटेस्ट और पोस्टेस्ट का यूज किया है क्रियात्मक्षोध में जो कि हम यूज करते हैं यह आप उनकी स्लाइट्स देख सकते हैं और इनकी रिकॉर्डिंग भी हो रही है जो बाद में डिटेल में पढ़ना चाहें और देखना चाहें वो हमारे फेस्बुक चैनल प में काम किया है जिसको पूरा पढ़ना तो बहुत मुश्किल है यहाँ पे उसके बाद उन्होंने पोस्ट टेस्ट के बताए हैं उप्चारण के पश्चात परिक्षण किस तरह से उन्होंने टेस्ट किया पूर वो पश्चात परिक्षण के बीच ध्यान देने योग्य जो बाते हैं जो variables की बाते हम करते हैं उसको उन्होंने धिखाया फिर प्रदत का एक इकत्रि करन उन्होंने किस तरह data collection किया उन्होंने फिर data का प्रदत का wishlelia amiga उन्होंने कैसे correlated T-test paired sample T-test का IPO करते हुए statistics का इस्त wspól करते हुए उन्होंने analysis किया और उसके बाद उन्होंने परिणाम की आख्या देते हुए प्रतिवेदन पूर्ण प्रतिवेदन बताया है कि कैसे किस तरह से हम उसको ठीक कर सकते हैं, क्रियात्मक्षोध प्रतिवेदन का प्रारूप, शोधक का नाम, क्रियात्मक्षोध का सत्र, विद्याले संस्था का नाम, किस तरह से हम इस क्रिय आत्मक्षोध को दूसरे डायेट्स में और दूसरे विद्यालेयों में भी कर सकते हैं, उसका उन्होंने एक तरीका पुलकुल स्पष्ट रूप से बताया है, इस तरह से उन्होंने डेटाबेस, ओनलाइन दस्ताबेस, प्रश्ट संख्या अंकेत करना और कैसे हम इन टूल्स का इस्तिमाल करते हुए, pre-test और post-test का इस्तिमाल करते हुए हम किस प्रकार? अपने स्कूल में और डायेट्स में अपने जगों पे श, श, और स के उचारन को सही धंग से बच्चों का के उचारन को ठीक कर सकते हैं, उनके pronunciation विभार को ठीक कर सकते हैं, आदत को ठीक कर सकते हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छा presentation बनाया था, मुझे थोड़ा सा खेद है कि वो technical problems की वज़े से जोड़ नहीं सके और अपना presentation स्वेम प्रस्तूत नहीं कर सके, मैं जितने बहतर तरीके से, जितने कम समय में कर सकती थी, मैंने कोशिश की है, बाकिया पूरा detailed form हमारे SCRT के Facebook चैनल पे देख सकते हैं, बहुत- धन्यवाद, thank you so much, अब मैं इसको यही wind up करती हूँ और कल बारा बजे मिलते हैं, thank you.